किसान भाइयों, welcome back to my YouTube channel Vk Tech Agri. अगर आपके सरसों के खेत में माहों कीट का अटैक हो जाता है तो इस परिस्थिति में पैदावार में लगभग 40 परसेंट की कमी आ जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताएंगे बताऊंगा कि माहों कीट आपकी सरसों की फसल को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं और इसका नियंत्रण आप रासायनिक विधि से कैसे कर सकते हैं। नमस्कार, मैं विकास मौर्य, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Vk Tech Agri. यदि आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो माहों कीट होते हैं इनका अटैक सबसे ज़्यादा होने की संभावना कब होती है। देखिए, जब मौसम ज़्यादा ठंडा होता है तो ऐसी परिस्थिति में माहों कीट अटैक नहीं करते हैं, यह सामान्यतः देखा गया है। और जब मौसम में परिवर्तन होने लगता है, अचानक मौसम काफ़ी गर्म हो जाता है या फिर ठंडा होने लगता है या हमारी ठंडी का महीना ख़त्म होने लगता है, ऐसी परिस्थिति में जो माहों कीट का अटैक होता है वह बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। और यह जो माहों कीट होते हैं यह जो हमारा आपकी फसल को किस तरीके से नुकसान पहुंचाते हैं। देखिए, यह जो माहों कीट होते हैं, जब यह जब आते हैं आपकी फसल के ऊपर और जो फलियां लग रही होती हैं उन पर यह अटैक करते हैं और वहां पर जाकर जो रस होता है चूस लेते हैं। इनको रस चूसक कीट भी बोला जाता है। जब आपकी फलियां लगने की अवस्था में ही इनको चूस लेते हैं तो जो आपकी फलियां होती हैं वह गुद्देदार नहीं हो पाती हैं, उससे उसमें जो सरसों के दाने हो बनने होते हैं वह नहीं बन पाते हैं और उसके साथ साथ चिपचिपा पदार्थ भी वहीं छोड़ देते हैं, जिससे आपके जो फूल होते हैं, जो फूल हैं उनकी वृद्धि भी रुक जाती है और जो फल लगे होते हैं मौके पर वह भी विकास नहीं कर पाते हैं, तो जिसकी वजह से आपका उत्पादन काफ़ी कम होता है। तो दोस्तों, आप लोगों ने यह जान लिया कि माहों कीट कब ज़्यादा लगते हैं और हमारी सरसों की फसल को किस प्रकार अटैक करते हैं। किसान भाइयों, अगर हम बात करें इसके नियंत्रण की तो आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर हम बता दें कि इनको कंट्रोल करने के लिए हमको किसी हैवी कीटनाशक की नीड नहीं होती है। जो हमारी सामान्य कीटनाशक होते हैं उनसे यह बहुत बेहतरीन तरीके से कंट्रोल हो जाते हैं और वो भी सौ परसेंट पूरी तरह से। लेकिन आप लोग एक बात का ध्यान रखें कि यह जो कीट होते हैं सीजनी होते हैं, सीजन में आते हैं और सीजन ख़त्म होने के बाद चले जाते हैं। ऐसी परिस्थिति में दवा डालने के बाद यह तो ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन हो सकता है फिर वापस आ जाएं अगर सीजन चल रही हो तो।
तो ऐसे में आपको खे, अपने खेतों की देख रेख करते रहना चाहिए। अगर आ रहे हैं तो फिर दोबारा स्प्रे ज़रूर कर देना चाहिए। तो अब हम देखते हैं दोस्तों कि हमें कौन-कौन सी दवा डालनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो दवा बताएं, बताऊंगा। आप दोनों में से कोई भी एक दवा का स्प्रे कर सकते हैं। कंट्रोल, माहों को कंट्रोल किया जाता है दोनों में से किसी एक दवा का उपयोग करके। तो सबसे पहली दवा है imidacloprid सत्रह पॉइंट नाइन एस एल और जेड अठहत्तर प्लस steaker, इमिडा जेड अठहत्तर और प्लस steaker, इन तीनों दवाओं को दोस्तों आप घोलकर छिड़काव कर सकते हैं। तो दोस्तों अब देखते हैं इसके मतलब मात्रा क्या-क्या है। इमिडा को पंद्रह एम एल प्रति टंकी और जेड अठहत्तर पचास ग्राम प्रति टंकी, इन दोनों दवा को एक लीटर पानी में घोलकर उसके बाद टंकी में डालकर टंकी को पूरे पानी से भर भरकर ऊपर से पाँच एम एल steaker उसमें डाल देते हैं। steaker का दोस्तों ध्यान रहे कि steaker को दवा में मिक्स नहीं किया जाता है, हमेशा पानी भरने के बाद टंकी में ऊपर से पाँच एम एल टंकी डाला जाता है। तो यह रहा दोस्तों आपकी पहली दवा। अब देखते हैं कि दूसरी दवा क्या है। दूसरी दवा में दोस्तों आप thiamethoxam पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी या दोस्तों किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं thiamethoxam, या दोस्तों 25 ग्राम प्रति टंकी और m 45 50 ग्राम प्रति टंकी, इन दोनों दवाओं को 25 ग्राम thiamethoxam 50 ग्राम m 45 को घोलकर एक लीटर पानी में फिर टंकी में डालकर टंकी को पूरे पानी से भरकर उसके ऊपर से पाँच एम एल steaker डाल सकते हैं। दोस्तों steaker डाल देने से दवा हमारी नुकसान बहुत कम होती है। steaker यदि आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहें तो कोई बात नहीं। लेकिन दोस्तों हम बताएं कि इस वीडियो में आप लोगों को ज़रूर steaker ज़रूर डाल देना चाहिए, जिससे हमारी दवा जो होती है और अच्छे तरीके से काम करती है। तो यह रहा दोस्तों दोनों दवा। दोस्तों यदि आप इन दोनों दवाओं में किसी भी दवा का यूज अपने खेत में करते हैं तो माह माहों कीट से छुटकारा पा सकेंगे। तो किसान भाई विभिन्न क्षेत्रों से वीडियो को देखते हैं, आप लोग बताएं कि माहों को आपके यहाँ क्या कहा जाता है और इसके साथ-साथ आप माहों को नियंत्रित करने के लिए कौन-कौन से तरीके अपनाते हैं।